चलिए, हाँ, आज का चैप्टर है हमारा, उससे पहले हमारा चैप्टर leverage रहेगा, लेकिन पहले थोड़ा सा financial management के बारे में भी जान ले हम कि financial management क्या है और हम क्यों पढ़ रहे हैं। तो जवाब है सर, financial management हमारा जैसे कि सब्जेक्ट लास्ट क्लास में मैंने सारा इंडेक्स वगैरह बता दिया था, तो financial management ना, अगर हम अकाउंट्स की बात करें ना, अकाउंट्स, तो अकाउंट्स के बहुत सारे टाइप होते हैं जो कि आपको अलग-अलग लेवल पे सिखाया जाता है। जैसे मैं अगर आपको बताऊं तो आप सबसे पहले आपका जर्नी जो अकाउंट्स का स्टार्ट होता है वो होता है इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में आप अकाउंट स्टार्ट करते हो। यहाँ पे जो अकाउंट आपको सिखाया जाता है वो अकाउंट होता है आपका फाइनेंशियल अकाउंट, जिसको आपने एफए भी बोल देते हैं। इसके बाद आपका जर्नी स्टार्ट होता है सर bcom का, और bcom के अंदर भी आपका सेमेस्टर वन एंड सेमेस्टर टू, इसके अंदर भी जो आपको पढ़ाया जाता है वो फाइनेंशियल अकाउंट ही पढ़ाया जाता है। और इसके अंदर भी आपका जो है नाम कॉर्पोरेट अकाउंट है, लेकिन वो फाइनेंशियल अकाउंट के कैटेगरी में ही आएगा। यानी आपको पूरे पूरे तीन साल सिर्फ फाइनेंशियल अकाउंट, इन सभी का एक ही ऑब्जेक्टिव होता है, कैलकुलेट। यहाँ भी प्रॉफिट की ही जिद बहस है, यहाँ भी ज़्यादातर चैप्टर में आपको सिखाया जाता है भैया प्रॉफिट निकालो, और यहाँ पे भी आपने ज़्यादा से ज़्यादा चैप्टर में क्या निकालना सीखा है, प्रॉफिट ही निकालना सीखा है इन सभी में। जैसे आप आ जाते हैं bcom के सेकेंड ईयर में सेमेस्टर थ्री में, और फिर आप आ जाएंगे कब, सेमेस्टर फोर में। तो सेमेस्टर थ्री के अंदर आपको अब थोड़ा सा अकाउंट का टेस्ट बदल दिया जाता है। यहां पे सिखाया जाता है financial management, जो कि कोर सब्जेक्ट और हर बच्चे के पास है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि सर हमें मिलेगा नहीं मिलेगा, क्या ऑप्शन में होगा, नहीं, कोर सब्जेक्ट है। Financial management बेसिकली अकाउंट्स का हमारा देखा जाए तो बोल सकते हो एक पल के हिस्सा है, लेकिन ये पूरा का पूरा टोटली जो हिस्सा है वो मैनेजमेंट का है। इसमें कोई डेबिट नहीं होगा, कोई क्रेडिट नहीं होगा, कोई टी शेप अकाउंट नहीं होगा, कोई जर्नल एंट्री नहीं होगा, इसमें नथिंग, इसमें कुछ नहीं होने वाला। फाइनेंशियल का मतलब होता है इसके अंदर पैसा, यानी पैसे को अरेंज करें तो अरेंज करते टाइम पे हमें किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए और क्या-क्या टेक्निक फॉलो करना चाहिए जिससे कि हमें ये पता चले कि भैया ये पैसा लेना हमारे लिए बेनिफिशियल है या नहीं। जैसे लोन ही ले लो या फिर आपने शेयर इशू किया, तो लोन और शेयर्स की बात करें तो लोन से पैसा लें या शेयर से पैसा ले लें, which one is beneficial for company, तो उस वही टेक्निक सिखाया जाएगा आपको इसमें। इसमें ये नहीं बताया जाएगा कि भाई राम को सैलरी दिया उसकी जनरल एंट्री करो, ये नहीं बताया जाएगा कि मोहन के बैलेंस शीट बनाओ, इसमें ये सब कुछ भी नहीं होगा। तो ये फाइनेंशियल अकाउंट बेसिकली अकाउंट से बिल्कुल हट के मान सकते हो। इसके बाद सेमेस्टर जैसे ही चार में एंटर करोगे तो आपको थोड़ा एडवांस सिखाया जाएगा, that is आपको सिखाया जाएगा कॉस्ट अकाउंट। कॉस्ट अकाउंट के अंदर क्या सिखाया जाएगा कि पर यूनिट कॉस्ट क्या होता है, इसमें सिखाया जाता है पर यूनिट कॉस्ट क्या होता है। तो देखो सेमेस्टर चार में जब जाओगे तो पहले से ही पता चल गया आपको कि भैया उसमें भी अकाउंट्स पढ़ना है पढ़ना है, that is एक अकाउंट्स का नाम है कॉस्ट अकाउंट। अब जैसे सेमेस्टर फाइव में जाओगे तो यानी आपका ये आ जाता है थर्ड ईयर, और सेमेस्टर फाइव में जब आपका थर्ड ईयर आ जाता है तो उस टाइम पे आप नौकरी के लिए, जॉब के लिए तैयार हो चुके होते हो कि कुछ ही समय बचा होता है आपको जॉब ढूँढने में, यानी मात्र कह लो तो आपको आठ से दस महीने का समय होता है, बारह महीने मान लो ज्यादा से ज्यादा, और क्या मानोगे, आपको जॉब करना है। जब जॉब करने जाओगे और बोलोगे सर मुझे अकाउंट्स का काम आता है, तो सिर्फ अकाउंट्स के काम से काम नहीं चलेगा, वहाँ पे आपको टैक्स का भी काम आना बहुत बहुत जरूरी है, क्योंकि अकाउंट्स का काम प्रॉफिट निकाल लिया, अब वो बोलेंगे इस प्रॉफिट के ऊपर टैक्स निकालो, तो फिर तो आप बोलोगे सर ये तो आता नहीं, तो फिर आपकी जर्नी पूरी क्या हो जाएगी, अधूरी। तो इसलिए आपको सेमेस्टर नंबर थ्री के अंदर आपका थर्ड ईयर में सेमेस्टर फाइव पड़ेगा और हमारा कौन सा पड़ेगा सेमेस्टर सिक्स। इस जगह पे आपको फिर से दो अकाउंट दे दिया जाता है, एक दे दिया जाता है इनकम टैक्स, ये भी आपका अकाउंटिंग का ही मान के चलो एक तरीके से ब्रांचेस ऑफ अकाउंटिंग के अंदर आ जाता है, एक मैनेजमेंट अकाउंट, मैनेजमेंट अकाउंट, ये दो पढ़ाया जाता है आपको इस लेवल पे। भैया आप इनकम टैक्स निकालना सीख गए तो फिर बोला जाता है, और ये लास्ट में पढ़ाने का पता है क्या पर्पस है, क्योंकि इनकम टैक्स हर बार बदल जाता है, हर साल बदल जाता है। जैसे मान लो गवर्नमेंट ने कहा कि इस बार मान लेते हैं कि आ, किसानों का कर्जा माफ हो जाएगा और किसान जो भी पैसा कमाएँगे उसके ऊपर हम टैक्स नहीं लेंगे, ऐसा कुछ गवर्नमेंट ने बजट में पास कर दिया, तो वो हम कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, वही चीजें तो हमें पढ़ना होगा इनकम टैक्स में। अगला है मैनेजमेंट अकाउंट, जो ये आप कॉस्ट अकाउंट पढ़ रहे हो इसका एडवांस, जैसे बड़ी सीधी सी बात करूं तो एप्पल ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैसला लिया कि हम डिस्प्ले नहीं बनाएंगे, डिस्प्ले वो मैन्युफैक्चर करवाते हैं किससे, सैमसंग एप्पल कंपनी का डिस्प्ले को मैन्युफैक्चर करता है। तो ये फैसला किसका था, एप्पल का। जितने भी कंप्यूटर है, चाहे आप कोई सा कंप्यूटर ले लो, उसके अंदर हार्ड डिस्क बनाने वाली कंपनी अलग होती है। मोबाइल फोन ले लो, अब मोबाइल फोन में आपने सुना होगा भले ही सैमसंग का मोबाइल फोन है, लेकिन उसके अंदर जो चिपसेट है वो आ रहा है स्नैपड्रैगन का, क्योंकि वो अपने चिपसेट को बना रहे थे लेकिन इतना कामयाब नहीं हो पाए। तो उन्होंने देखा कि यार इससे बढ़िया तो मैं बाहर से खरीद लूं तो बढ़िया चिपसेट भी ले सकता हूं और उससे अच्छी परफॉर्मेंस भी हमारी क्या होगी, आ जाएगी। तो बेटर है हम बनाने में अपना समय ना बर्बाद करें, हम क्या करें, बाहर से खरीद लें। तो ये मैनेजमेंट अकाउंट का डिसीजन है। तो आपको फैसला लेना पड़ता है कि प्रोडक्ट शुड बी बाय और नॉट बाय, और प्रोडक्ट अगर आपने बाय कर लिया तो उसमें क्या कमियां रहेगी जिससे फेल हो गए, या प्रोडक्ट आपने बना लिया तो ऐसे कौन से कारण थे जिसकी वजह से आप सक्सेस नहीं हो पाए। तो वो चीजें ढूंढना सिखाया जाता है मैनेजमेंट अकाउंट में। सेमेस्टर सिक्स बचता है। सेमेस्टर सिक्स जैसे ही आता है आपका, यहाँ पे आपके जर्नी में सिखाया जाता है कि भाई साहब आप सेमेस्टर सिक्स में पहुंच चुके हो, तो जाते जाते लास्ट जीएसटी भी आपको सीख के जाना है। तो यहाँ पे आपको जीएसटी भी सीखना पड़ेगा। यानी अकाउंट्स के सारे के सारे आपको जितने गुण हैं वो ग्यारहवीं से लेके ग्रेजुएशन तक में आपको पूरा सिखा दिया जाएगा। इसके बाद आप दुनिया का कोई भी कोर्स कर लो, सीए कर लो, सीएस कर लो, आई या फिर आप सी डब्ल्यू ए कर लो, मैं एमबीए कर लो, तो वहां पे आपको ये सभी तो नहीं देखने को मिलेगा। हो सकता है इसमें से ये मिल गया, इसमें से ये मिल गया, ऐसे मिलेगा। लेकिन हाँ, ग्रेजुएशन लेवल पे सिलेबस बहुत बड़ा होता है, लेकिन जो एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं थोड़े से हल्के सवाल कई बार पूछ लिए जाते हैं और कई बार मुश्किल भी पूछे जाते हैं, ऐसा नहीं है। तो हम जो पढ़ेंगे, अगर आपने बिल्कुल ध्यान से पढ़ा है तो मैं बता दूं, आप पढ़ रहे हैं financial management. financial management अगर आप बहुत अच्छे से अभी इस bcom लेवल पे पढ़ते हो ना, अगर आप फ्यूचर में सीए करने जाओगे तो सीए के अंदर ग्रुप टू है इंटर का, उसमें पेपर नंबर आएगा सिक्स है। पेपर नंबर सिक्स में आपको कोचिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी, यहीं से वो कवर अप हो जाएगा। आप एमबीए करोगे तो एमबीए में भी एक सब्जेक्ट ही आ जाएगा financial management. तो ये सब्जेक्ट सारे आपको कहीं ना कहीं लाइफ में आगे काम आएगा। तो हम जो सब्जेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं अभी तो हमारी जर्नी सेमेस्टर थ्री में ही है, तो हम आगे तो बाद में सोचेंगे, पहले हम ये स्टार्ट कर रहे हैं, दैट इज हमारा financial management. ये बोल सकते हो एक ब्रांच है हमारे अकाउंट्स का। अब financial management भी खूब सारे चैप्टर है, लेकिन हम पहला चैप्टर मैनेजमेंट की बात आती है तो मैनेजमेंट उसको बोला जाता है जो कम एफर्ट लगा के बहुत ज्यादा कुछ करके दिखा दे एकदम से, क्योंकि मैनेजमेंट उसकी अच्छा माना जाता है जो कि एकदम सिस्टमेटिक हो, कहीं मिस्टेक्स ना हो, बहुत जल्दी आउटपुट दे दे, फटाफट से काम कर दे, वहां पे मैनेजमेंट का काम आ जाता है। आपने बिजनेस स्टडी में पढ़ा होगा मैनेजमेंट, ट्वेल्थ क्लास में आपने पढ़ा होगा, फिर आपने bcom के अंदर भी मैनेजमेंट पढ़ लिया आपने वहां पे। तो अब जो आपने ट्वेल्थ क्लास में बीएसटी पढ़ा था वहीं पे आ जाएगा, जैसे कि आपका कैपिटल बजटिंग पढ़ा होगा आपने, वर्किंग कैपिटल पढ़ा होगा, वही सारी चीजें। तो हमारा जो पहला चैप्टर स्टार्ट होने जा रहा है, that is chapter का नाम क्या है सर? leverage. leverage. अब leverage के अंदर आप कुछ सिंबल को ध्यान से देखो, मैंने यहाँ कुछ सिंबल लगाया हुआ है, इस सिंबल से आप समझो। ये है मैनेजर, ये है मैनेजर, और ये मान लेते हैं उसने क्या प्रूफ करके दिखाया है यहाँ पे, आप ध्यान से सोचो कि बहुत छोटी सी एक सामान को रखा और उसने यहाँ पे प्रेशर किया तो इसने बड़े सारे सामान को उठा लिया। ये यहाँ पे शो कर रहा है। दूसरे साइड भी यही है कि हमने छोटे छोटे से हमने बड़ी चीज को उठा लिया। यानी यहाँ पे एक संकेत क्या देना चाहता है leverage के अंदर, लीवर बेसिकली क्या होता है, लीवर होता है जैसे आप, मैं बात करूँ तो आप सभी ने हैंडपंप देखा होगा। अगर हैंडपंप में से मैं उसका हैंडल हटा दूँ तो नामुमकिन सा है कि आप पानी को खींच पाओगे, नहीं खींच सकते। लेकिन वो ऐसा लीवर है जिससे कम एफर्ट लगा के आप फटाफट से पानी क्या कर देते हो, निकाल लेते हो। तो सेम ऐसे यहाँ पे जैसे हमारा अभी सेल्स है और सेल्स है तो मेरा प्रॉफिट अगर सौ रुपए है और अगर मैं सेल्स हजार करता हूँ तो कुछ ऐसा एफर्ट लगाओ कि अगर मैं सेल्स पंद्रह सौ करूँ तो मेरा प्रॉफिट सौ की जगह डेढ़ सौ ना हो, क्योंकि सेल्स तो डेढ़ गुना ही बढ़ा है, तो डेढ़ गुना ना हो के ये एकदम से तीन गुना हो जाए, यानी कितना प्रॉफिट बढ़ जाए हमारा, तो एकदम डबल से ज्यादा बहुत स्पीडली चेंज आ जाए। तो मैनेजमेंट तो इसी को बोला जाएगा। पहले सौ पे अगर आप हजार पे सौ कमा रहे थे और पंद्रह सौ पे डेढ़ सौ कमाओगे तो क्या मैनेजमेंट है, कोई मैनेजमेंट वाला कोई खास काम नहीं किया। तो यहाँ पे आपके कम एफर्ट लगा के बहुत ज्यादा प्रॉफिट, बहुत ज्यादा रिजल्ट बता देना, दैट इज कॉल आपका leverage. तो हम यहाँ पे leverage पढ़ने वाले हैं। ये सर यूनिट नंबर आपके बुक का थ्री का पार्ट है, यूनिट नंबर थ्री का पार्ट है। हमारे एग्जाम में हंड्रेड परसेंट इसमें से क्वेश्चंस पूछा ही पूछा जाएगा इस चैप्टर में से। तो चलिए leverage होता क्या है, पहले हमें कुछ बेसिक से टर्म्स करने होंगे, उसके बाद हमें समझ में आएगा भैया एक्चुअल में leverage है क्या। पहले हमें समझना होगा कि हमारे सेल्स कैसे बनता है। अगर मैं सेल्स की बात करूँ तो सेल्स होता है हमारा, एक होता है वेरिएबल कॉस्ट, जिसको मैं वीसी लिख देता हूँ, आपने इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा वेरिएबल कॉस्ट, और इसके साथ फिक्स कॉस्ट होता है जिसको हम क्या बोल देते हैं, एफसी बोल देते हैं। एक होता है हमारा फिक्स कॉस्ट जिसको क्या बोल देते हैं हम, एफसी बोल देते हैं। अब भैया वेरिएबल कॉस्ट हो गया, फिक्स कॉस्ट हो गया, इसके साथ अगर हम इसमें प्रॉफिट को ऐड कर दें तो हमारा इक्विवेलेंट ऑफ सेल बन जाएगा। तो क्या बन जाएगा, इक्विवेलेंट ऑफ सेल्स। और एक मजे की बात, आप सभी को एक बात ये भी पता होगा, इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा, जो बच्चे कॉमर्स बैकग्राउंड के नहीं है तो मैं बता दूँ, वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स कॉस्ट को मिला दिया जाए तो हम इसको एक नाम दे देते हैं, that is टोटल कॉस्ट यानी सेल क्या होगा आपका, सेल या आप सामान कैसे बेचोगे, जो सामान आपका वेरिएबल लग रहा है, जो फिक्स लग रहा है और उसमें प्रॉफिट ऐड कर दोगे, टोटल कॉस्ट में आप प्रॉफिट ऐड करोगे, वही तो आपका सेल माना जाएगा। अब मुद्दे के बाद क्या होता है सर, वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है? वेरिएबल कॉस्ट होता है, अगर मान लेते हैं कि हमारा एक यूनिट है, एक यूनिट हमारा दस रुपए का है, एक यूनिट दस रुपए का है, तो अगर मैं दो यूनिट बनाऊंगा तो ये दो यूनिट जो है वो हो जाएगा बीस रुपए का। अगर मैं पांच यूनिट बनाऊंगा तो पांच यूनिट जो है वो हो जाएगा पचास रुपए का। यानी जितनी ज्यादा हम क्वांटिटी को बढ़ाते जाएंगे हमारा उसका खर्चा भी क्या होगा, बढ़ता जाएगा। That is called variable cost. Fix cost क्या होता है सर? अगर मैं फिक्स कॉस्ट यहां पे तीन सौ रुपए है तो मैं यूनिट दो कर दूं तब भी तीन सौ रहेगा, पांच कर दूं तब भी तीन सौ रहेगा। जैसे कि मकान का रेंट, आप रेंट लेते हो उसमें आप दो व्यक्ति रहो, चाहे पांच व्यक्ति रहो, चाहे सात व्यक्ति रहो, किराया आपका अगर दस हजार है तो आपका दस हजार रुपए ही मकान का किराया जाएगा, वो क्या माना जाएगा, आपका फिक्स कॉस्ट माना जाएगा। सेम अगर मैं बात करूं वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है हमारा, जो यूनिट के साथ चेंज हो जाता है। प्रॉफिट जो हर इंसान चाहता है कि हमारे बिजनेस में प्रॉफिट नहीं होगा तो नहीं चलेंगे। अगर ये दोनों बराबर रहता है, ये दोनों बराबर रहता है ना, तो इसको हम ब्रेक इवन पॉइंट भी बोल देते हैं कि हमें ना तो प्रॉफिट हुआ और ना ही लॉस हुआ, नो प्रॉफिट नो लॉस को हम बोलते हैं ब्रेक इवन पॉइंट, जो कि आप मैनेजमेंट अकाउंट में तो बहुत डिटेल में पढ़ोगे ब्रेक इवन पॉइंट के बारे में। लेकिन अभी फिलहाल जो हमारा सेल्स बनता है वो कैसे बनता है, सेल्स इज इक्वल टू आपका variable cost plus fix cost plus profit, हमारा ये होता है। अब हमें समझना है कि सर वेरिएबल कॉस्ट में क्या-क्या कंपोनेंट्स हो सकते हैं और फिक्स कॉस्ट में क्या-क्या कंपोनेंट्स हो सकते हैं, ये सारी बातों को हमें जानना है और उसके बाद हम आगे बढ़ पाएंगे। यहां पे एक शब्द आता है, <clears throat> एक वर्ड आता है, that is contribution. Contribution, contribution का मतलब कितना एफर्ट लगा। तो कंट्रीब्यूशन क्या होता है हमेशा याद रखिएगा, अगर मैं सेल्स में से सेल्स में से क्या माइनस कर दूं, वेरिएबल कॉस्ट माइनस कर दूं तो कंट्रीब्यूशन होगा। अब आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए, कंट्रीब्यूशन दूसरे तरीके से भी निकाला जा सकता है और वो दूसरा तरीके से क्या हो सकता है, अगर मैंने सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस कर दिया तो यही दोनों पार्ट तो बचा। तो इसका मतलब कंट्रीब्यूशन होता है फिक्स कॉस्ट को अगर प्रॉफिट में ऐड कर दिया जाता है, दैट इज हमारा क्या बन जाएगा, कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन क्या होता है हमारा, ये होता है हमारा एक तरीके से देखा जाए वो रेशियो, वो परसेंटेज, वैसे परसेंटेज निकालना नहीं आएगा कि हमने अपने बिजनेस में अपना क्या योगदान दिया है, अपना कितना एफर्ट लगाया है, उसको कंट्रीब्यूशन बोला जाता है। तो चलिए हमारा ये क्वेश्चन कैसे करना होगा, किस टाइप के क्वेश्चंस होने वाले हैं, वो चीजें समझते हैं। उससे पहले हम समझते हैं कि शेयर होल्डर जो होते हैं वो अपने, क्योंकि हम इसमें सारी बातें कंपनी के बारे में करने वाले हैं, कोई बात ऐसा नहीं होगा कि एक छोटे दुकानदार है वो काम कर रहा है, छोटे दुकानदार financial management की बात ही नहीं करता, बड़ी-बड़ी कंपनी financial management की बात करता है। तो एक छोटी सी बात हम देखने जा रहे हैं सर, क्या देखने जा रहे हैं कि अगर अगर हमारा शेयर होल्डर का क्या पैटर्न रहता है, हम शेयर होल्डर की बात करें, आपको पहले मैं बता दूं कि भैया शेयर होल्डर अपने को डिविडेंड कैसे दिया जाता है, प्रॉफिट कैसे दिया जाता है, वो चीजें हमें एक बार समझना जरूरी है, क्योंकि सारा खेल वहीं से रहेगा। मैं ऊपर लास्ट में लिख दूंगा कि क्या है ये, यहां पे पर्टिकुलर रख लेते हैं। सबसे पहले हमारा होता है सर सेल्स, क्योंकि हमें डिविडेंड की बात कर रहे हैं, शेयर होल्डर को पैसे देने की बात कर रहे हैं, तो सेल्स में से सारे खर्चे माइनस करेंगे तब उसे दे देंगे जो बचेगा। सेल्स आ गया हमारा, ठीक है। सेल्स के बाद हम इसमें से माइनस कर देते हैं दैट इज वेरिएबल कॉस्ट। जब वेरिएबल कॉस्ट को हम यहां से माइनस कर देते हैं तो मैंने अभी बताया कि जब सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करोगे तो एक न्यू रिजल्ट जनरेट होता है, दैट इज उस रिजल्ट को नाम देते हैं हम कंट्रीब्यूशन। ये आ गया हमारा कंट्रीब्यूशन। <clears throat> अब अगर मैं इसमें से माइनस कर दूं फिक्स कॉस्ट, अगर मैं माइनस कर दूं यहां से फिक्स कॉस्ट, तो आप सोच सकते हो, अगर दिमाग में अगर है आपके फॉर्मेट, तो कंट्रीब्यूशन में से अगर आप फिक्स कॉस्ट माइनस करोगे तो आपको जो प्रॉफिट मिल के मिलेगा उस प्रॉफिट का नाम होगा, सिंपल प्रॉफिट ही होगा वो तो एक तरीके से देखा जाए, लेकिन थोड़ा सा मॉडर्न नाम रखते हैं प्रॉफिट का, अर्निंग बिफोर टैक्स या interest and tax, interest, earning before interest, थोड़ा इधर कर देते हैं, एंड टैक्स, शॉर्ट फॉर्म में ई बी आई टी, और बहुत पॉपुलर है ये किस नाम से, ई बी आई टी। अब हम जब भी आगे बात करेंगे तो ई बी आई टी। ऐसा क्यों बोला गया कि जो ये प्रॉफिट आया है ना, इसमें से हमने इंटरेस्ट माइनस नहीं किया है और ना ही मैंने टैक्स माइनस किया है। तो अगर मैं इंटरेस्ट और टैक्स माइनस कर दूं तो हमारा एक्चुअल प्रॉफिट निकल के आएगा जो कि बांट लिया जाएगा, क्योंकि ये पैसे नहीं बांट सकते, इसमें से अभी सरकार का हिस्सा दो, जो तुमने लोन वगैरह लिया उसका ब्याज दो, फिर बचेगा तब बांटना आप आपस में शेयर होल्डर। तो ईबीआईटी, इसको हम एक और नाम से जानते हैं, that is profit before interest and tax, तो इसे पीबीआईटी भी बोल दिया जाएगा। अब सर इसमें से एक एक चीज घटा दो, दो ही चीजें तो इसमें से घटानी है, एक इंटरेस्ट और एक टैक्स, तो एक घटा दो आप यहां से, लेस कर दो फिर से इंटरेस्ट, Interest and preference share dividend. मैं शॉर्ट फॉर्म थोड़ा सा यूज कर रहा हूं, प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड, यानी वो भी एक तरीके से मान के चलो आप इंटरेस्ट के तरीके से होता है। आपने भी देखा होगा कि उसके ऊपर एक फिक्स क्या होता है हमारा परसेंटेज होता है और उसी परसेंटेज से देते हैं, तो काइंड ऑफ इंटरेस्ट के तरीके से मान लो वो चीजें हम यहाँ पे ले लेंगे। जैसे इसमें से इसको माइनस करेंगे तो हमारा जो एक नाम और नामकरण होगा यहाँ पे होगा हमारा अर्निंग या प्रॉफिट बोल लो, अर्निंग बिफोर टैक्स, जिसको हम बोलते हैं E B T, earning before tax हो जाएगा, क्योंकि अभी टैक्स माइनस नहीं हुआ भाई, फिलहाल टैक्स माइनस करेंगे तभी तो बात बनेगा। इसके बाद जब हम माइनस करेंगे तो that is हम सीधा सीधा टैक्स माइनस कर देंगे, और टैक्स हमेशा याद रखिएगा वो किस फॉर्मेट में गिवन होगा, परसेंटेज चालीस परसेंट पचास परसेंट। तो जो यहाँ पे ये आया ना, इसका चालीस इसका पचास निकालना होगा आपको। तो जैसे ही मैंने यहाँ से ये टैक्स माइनस किया तो मेरे पास अब जो प्रॉफिट है अब उस पर किसी का हिस्सा नहीं है, सारा हिस्सा हमारा है यानी मालिक का है। और कंपनी के अंदर मालिक कौन होता है, शेयर होल्डर। कंपनी के अंदर ऑनर कौन होता है सर, शेयर होल्डर। अब इस पैसे को जो हमारा आया इसको मैं बोल सकता हूं earning after tax, earning after tax. मैंने यहाँ डिविडेंड प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड लिया, इसके ऊपर मैं अलग से डिस्कशन करूंगा प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड का कैलकुलेट करने का तरीका। अभी मैं फिलहाल सिंपल वे में चल रहा हूं। अब मुद्दे की बात है सर, वेरिएबल कॉस्ट क्या होगा? वेरिएबल कॉस्ट हो सकता है लेबर हो सकता है, और या फिर आपका ओवरहेड हो सकता है। अब लेबर मतलब थोड़ा सा नाम मॉडर्न होता जाएगा जैसे जैसे बढ़ते जाओगे, तो जिसको हम वेजेस या सैलरी बोला करते थे अब उसको हम लेबर के नाम से बुलाएंगे। ओवरहेड का मतलब होता है खर्चा, जिसको हम बोलते थे जनरल एक्सपेंस, अब जनरल एक्सपेंस के बजाय हम क्या बोलेंगे, ओवरहेड बोलेंगे। बस मॉडर्न नेम हो गया यहाँ पे, ये हो गया हमारा एक्सपेंस। ऐसे फिक्स कॉस्ट क्या हो सकता है सर? फिक्स कॉस्ट हो सकता है आपका रेंट। पहली चीज आपका क्या है, रेंट। जो मकान का किराया दे रहे हो वो हमारा क्या माना जाएगा, फिक्स कॉस्ट माना जाएगा। ऐसे हो सकता है आपका लाइसेंस फीस, जो कि मान लो फिक्स रहता हो आपका वो, हालांकि कभी भी नहीं पूछेंगे आपसे कि फिक्स कॉस्ट क्या है बताओ, चलो नहीं पूछेंगे, आपको सीधा देंगे फिक्स कॉस्ट। इसके बाद अगर मैं बात करूं <clears throat> fix cost के बाद हमारा बात करते हैं इंटरेस्ट। तो इंटरेस्ट की बात करें तो इंटरेस्ट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रह जाता है हमारे लिए सीखना कि इंटरेस्ट क्या होता है हमारा। इंटरेस्ट बेसिकली दो चीजों पे निकाला जाता है। किस किस पे निकाला जाता है इंटरेस्ट? नंबर वन हमारा, वैसे तो काफी चीजें हैं लेकिन मेनली यहाँ दो चीजों पे ब्याज निकलता है। एक तो निकलता है हमारा डिबेंचर पे।
और एक निकलता है लोन पे। अगर आपने बैंक से लोन लिया है तो उस पे निकलेगा, या फिर आपका निकलेगा किस पे, डिबेंचर पे, या फिर निकलेगा आपका डिबेंचर पे। अगर मैं लोन की बात करूं तो सर लोन या डिबेंचर हमेशा याद रखना वो कुछ थोड़े अलग स्टाइल में गिवन होता है, जैसे आठ परसेंट गिवन है तो इसका मतलब है उसकी भाई आठ परसेंट जितना भी अमाउंट है, एक लाख है तो एक लाख पे आठ परसेंट का ब्याज होगा, और सेम इसके आगे भी इंटरेस्ट हो सकता है। तो अगर आपको सवाल में इंटरेस्ट बोला गया कि माइनस करो तो आपको लोन वाला भी इंटरेस्ट निकाल लेना है, और अगर डिबेंचर है तो डिबेंचर वाला भी इंटरेस्ट निकाल के टोटल इंटरेस्ट यहाँ पे माइनस करना है। सर प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड को मैंने कहा इसके ऊपर स्टार भी लगा देता हूँ। इसमें थोड़ा सा हमारा रहता है कि किस तरीके से निकाला जाए ना निकाला जाए, तो हम इसको बाद में एक बार और डिस्कस करके निकाल लेंगे। हालांकि ये प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड भी है। अब एक चीज आपने पहले पढ़ा होगा फाइनेंस कॉस्ट, अभी रिसेंटली आप पढ़ के आए हो, नहीं पढ़ा हो अगर छोड़ दिया हो फाइनल अकाउंट तो मैं बता देता हूँ। फाइनेंस कॉस्ट वो होता है जो कि ब्याज से रिलेटेड सारी चीजें होती है, उसको क्या बोलते हैं हम, फाइनेंस कॉस्ट। तो फाइनेंस कॉस्ट अगर मैं बोलूं आपको तो क्या होगा फाइनेंस कॉस्ट, इंटरेस्ट और प्लस में सिर्फ प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड, दो चीजों को जोड़कर बोला जाता है हमारा क्या, फाइनेंस कॉस्ट बोला जाता है। एक होता है ऑपरेटिंग कॉस्ट। ऑपरेटिंग कॉस्ट क्या होगा, ऑपरेटिंग कॉस्ट तो ये जो बनता है हमारा, ये बनता है हमारा वेरिएबल कॉस्ट और प्लस फिक्स कॉस्ट कर लो। तो जो बिजनेस चलाने के लिए जरूरत होती है तो इनको हम क्या बोल देंगे इसमें, ऑपरेटिंग कॉस्ट। हालांकि ऑपरेटिंग कॉस्ट का मतलब और भी बहुत कुछ होता है, जब आपने बारहवीं क्लास में रेशो में देखा होगा, operating ratio, operating profit ratio वहां पे, लेकिन यहाँ पे ये समझ लेना वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स कॉस्ट का रिलेशन जो होता है ऑपरेटिंग कॉस्ट होता है। तो यहाँ पे दो हो गए, एक हो गया फाइनेंस कॉस्ट, एक हो गया ऑपरेटिंग कॉस्ट। तो चलिए जो अर्निंग आफ्टर टैक्स है एक मैं एग्जांपल भी लेता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए कि आगे की कहानी क्या है। अब मान लीजिए आप एक पल के लिए, सिंपल सी बात है, आप मान लीजिए कि मेरा ये हजार है और मेरे पास नंबर ऑफ शेयर्स की बात करूं, नंबर ऑफ शेयर्स मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं, मेरे पास सौ है, सौ शेयर्स होल्डर है मेरी कंपनी में, और इसको दस हजार ले लेते हैं, ठीक है, दस हजार है। वेरिएबल कॉस्ट मान लो हमारा एक हजार है, तो अब जो कंट्रीब्यूशन बचेगा वो कितना बचेगा, नौ हजार। फिक्स कॉस्ट मान लो तीन हजार है, तो अब जो ये बचेगा वो कितना बचेगा हमारा, छह हजार। अब इसमें मान लो इंटरेस्ट विंटरेस्ट सब मिला के कितना हो गया, एक हजार। तो अब जो मेरा बचेगा ये कितना बचेगा, पाँच हजार। मान लो टैक्स पचास परसेंट है, मान लो टैक्स का रेट क्या है, पचास परसेंट है, तो पचास परसेंट इस पाँच हजार का निकालोगे that is आपका पच्चीस सौ। तो अब कितना बचा हमारा, अब ये पच्चीस सौ हमेशा किसका पार्ट है, ये ऑनर के लिए है।
अगर ये पच्चीस सौ रुपए ऑनर का पार्ट है तो ऑनर इसको क्या कर सकता है, नहीं कर सकता, उसकी सोच की बात करते हैं। या तो ऑप्शन नंबर वन है उसके पास कि हम एक काम करते हैं, पच्चीस सौ रुपए आपस में बांट लेते हैं, तो पच्चीस सौ को सौ बंदे मिलके बांटेंगे तो हर किसी के हिस्से में क्या आ जाएगा, पच्चीस पच्चीस रुपए आपस में ले लेंगे। जो आपस में ये बांटा गया पच्चीस पच्चीस रुपए, दैट इज कॉल, इसको डिविडेंड बोला जाएगा। इसी को क्या बोला जाता है हमारा डिविडेंड। जो पैसा हमारा बचा आपस में बांट लिया, दैट इज कॉल्ड डिविडेंड. तो डिविडेंड निकालने का फॉर्मूला क्या हो सकता है, ये हो सकता है हमारा ईपीएस डिवाइडेड बाय, ये क्या था, नंबर ऑफ शेयर्स। तो आप सिंपल सा देख सकते हो, डिविडेंड अगर आपसे पूछा जाए तो वैसे और भी फॉर्मूले हैं, तो ये क्या होगा, EPS divided by number of share. तो सर ईपीएस, तो ये तो ईपीएस ही था ना, अर्निंग आफ्टर टैक्स, या सॉरी ईएटी, मैंने ईपीएस लिख दिया वहां पे, वो क्या होगा, नाम बदल दो, ईपीएस तो अर्निंग पर शेयर हो गया, ईएटी, और इसी को हम ईपीएस भी बोल देंगे। डिविडेंड भी यही है और ईपीएस भी यही है। ऐसा कैसे सर, दो दो नाम कैसे? क्योंकि ये सभी शेयर होल्डर अपने घर ले गए तो डिविडेंड, और एक शेयर अर्निंग पर शेयर, एक शेयर पे कितनी कमाई हो रही है सर, पच्चीस रुपए हो रही है। अब कंपनी दूसरा भी फैसला ले सकती है, कंपनी बोले नहीं यार ये पैसे इस बार ना हम बांटते नहीं है, जो ये पच्चीस सौ रुपए हैं इसको हम इस बार नहीं बांटते हैं। ऑप्शन नंबर टू है कंपनी के ऊपर, हम इसको री इन्वेस्ट करेंगे, मतलब हम इसको नहीं बांटेंगे, हम इसको री इन्वेस्ट करेंगे बिजनेस का ग्रोथ हो जिससे। तो इसका मतलब अब इसको अगर बात करें तो ये हो जाएगा हमारा इसका नाम रिटेन अर्निंग, कि उसने पैसे को बचा लिया, आपस में बांटा नहीं। और यहां के केस के अंदर अगर मैं 2500 डिवाइडेड बाय अगर मैं 100 करूं, अब जो ये 25 रुपए आया इसको डिविडेंड नहीं बोलेंगे, इसे बोलेंगे ईपीएस। अगर शेयर होल्डर अपने घर ले जाता है उठा के तो दैट इज डिविडेंड, और अगर घर नहीं ले गया तो इसको क्या बोलेंगे भैया, अब ये ईपीएस की कैटेगरी में आ गया, अर्निंग पर शेयर। अभी तो हमने ये निकाला कि शेयर पे कितना कमाया, और जो पच्चीस सौ रुपए उसको टोटल को क्या बोल देंगे हम सर, रिटेन अर्निंग। और तीसरा भी ऑप्शन कंपनी के पास अवेलेबल होता है, ऑप्शन नंबर थ्री, बोलता है यार ये काम करते हैं ना, पच्चीस सौ में से पंद्रह सौ बांट लेते हैं यार, और हजार रुपए को हम इन्वेस्ट कर देंगे। तो जो हजार रुपए है ये हो गया रिटेन अर्निंग, और जो पंद्रह सौ बांट दिया वो क्या हो गया, डिविडेंड। लेकिन सर यहां पे ईपीएस क्या होगा, ईपीएस आपका यहां पे पच्चीस ही माना जाएगा डिवाइड करके, लेकिन सर डिविडेंड कितना होगा, डिविडेंड पंद्रह रुपए माना जाएगा, पच्चीस रुपए डिविडेंड नहीं माना जाएगा, ईपीएस आपका पूरा ही माना जाएगा। ईपीएस का सिंपल मीनिंग होता है कि आपने ओवरऑल कितना कमाया है, डिविडेंड का मतलब होता है आपने कितना शेयर होल्डर को दिया है। तो ये कुछ वर्ड्स है, टेक्निकल वर्ड्स कह लो, सारी चीजें कह लो, ये ऐसे कुछ वर्ड्स हैं जो कि आपको बहुत ध्यान रखने होंगे इस चैप्टर को करने के लिए, स्पेशली कि हमारे शेयर होल्डर तक पैसा कैसे पहुंचता है प्रॉफिट का, वो पूरी जर्नी आपके सामने यहाँ गिवन है। इसी जर्नी में से हमें कुछ कुछ पॉइंट्स बोला जाएगा कि आपको करके दिखाना है और आपको यूज करके उसे ढूंढ करके दिखाना है इसी में से। तो सर अगर हम बात करें अगर हम बात करें, एक क्लास वहां दूसरे आईडी से लगा दी इन्होंने। तो अगर हम बात करें सर ये पूरा का पूरा स्टैट्स है, तो सर हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे क्या, अभी तक तो ये बताया ही नहीं। इस चैप्टर में leverages पढ़ाया जाएगा और leverage को तीन हिस्सों में बांट दिया गया है। बोला गया है भैया leverage जो पढ़ाएंगे ना आपको तीन कैटेगरी के पढ़ाएंगे। कौन कौन से पढ़ाएंगे? एक तो पढ़ाने वाले हैं operating leverage, operating leverage. एक पढ़ाएंगे आपको financial leverage, और एक पढ़ाएंगे हम combined leverage. और combined leverage पता है क्या होता है? इन दोनों को जोड़ दो, यानी operating leverage plus financial leverage, sorry मैंने जोड़ दो बोला, इनटू कर दो। अरे इन दोनों को क्या करो आप, कहाँ चले गया, एक मिनट, प्रीवियस लेयर बॉटम लेयर, ये रहा। इन दोनों को क्या करो आप, इनटू कर दो, तब जाके आपका कंबाइन, जोड़ना नहीं इनटू करना है, combined leverage. यानी सर तीन leverages पढ़ने पड़ेंगे, हाँ तीन leverages पढ़ने पड़ेंगे। चलिए आइए आगे और देखते हैं। इसी फॉर्मेट को एक बार मैं कोशिश करता हूँ, शायद आपको याद हो तो यहाँ पे मैं इसके फॉर्मूले भी बनाने सिखा दूंगा कि कैसे फॉर्मूले बनते हैं आपके। हालांकि जो तीन leverage मैंने बताया है, अगर मैं leverage की बात करूं तो leverage जो तीन है, एक है हमारा operating leverage, एक है हमारा financial leverage, एक है हमारा combined leverage.
ये क्या है और क्या क्या बताता है वो भी देखेंगे। सबसे पहले हमने क्या देखा था सर? सेल्स। अब सेल्स में से क्या माइनस किया था हमने? वेरिएबल कॉस्ट, वीसी जिसको नाम दे दिया। जैसे ही आपने वीसी माइनस किया आपके पास निकल के आया कंट्रीब्यूशन, आपके पास निकल के आया सर कंट्रीब्यूशन। इसके बाद आपने इसमें से क्या माइनस किया? फिक्स कॉस्ट। और फिक्स कॉस्ट जैसे ही माइनस किया आपके पास क्या निकल के आया, जिसको शॉर्ट फॉर्म में भी मैंने बताया था ई बी आई टी, जैसे ईबिटा भी बोल देते हैं कई बार, ठीक है ना, और वैसे पी बी आई टी भी बोल देते हैं, लेकिन ई बी आई टी बहुत फेमस है। आप एग्जाम में भी ई बी आई टी वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हो, स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, उसमें कोई नंबर नहीं कटने वाला है। ऐसे नहीं कि आपको पूरा ही लिखना है earning before interest and tax. अब मैं बताऊं अगर पीछे सवाल में, तो पीछे सवाल में मैंने आपको बताया था कि हमारा ऑपरेटिंग कॉस्ट क्या होता है। कहाँ गया हमारा, मैंने कहाँ बताया था ऑपरेटिंग कॉस्ट, हाँ ये रहा। ऑपरेटिंग कॉस्ट किसके बीच में होता है हमारा, वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स कॉस्ट। तो ऑपरेटिंग कॉस्ट से ही ड्राइव हुआ हमारा operating leverage. तो अगर आपको operating leverage जानना है तो operating leverage का फॉर्मूला क्या हो जाता है सर? operating leverage का फॉर्मूला हो जाता है कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय, कई तीन फॉर्मूले हैं इसके, लेकिन हम पहले एक एक सीखेंगे फिर इसी का दूसरा दूसरा सीखेंगे। इसका मतलब अगर मैं यहाँ पे अल्फाबेटिकल चलूं, यानी इस कंट्रीब्यूशन में से इसको डिवाइड कर देना है, किसको? ईबीआईटी को। कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। तो कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी क्या होता है? Operating leverage. तो इनके बीच में ऐसा क्या खड़ा है जो कि बता रहा है, ये बता रहा है क्या है इसके बीच में, फिक्स कॉस्ट। यानी ये हमें इंडिकेट करेगा ये वाला leverage के भैया आपके जो अगर, अगर आपका वन आया, इफ आपका क्या आया वन, अगर इस फॉर्मूले को डिवाइड करें और आए वन, तो आपकी कंपनी में फिक्स कॉस्ट है ही नहीं। जैसे मान लो ये है सौ और ये जीरो हो और ये क्या हो सौ, तो सौ डिवाइडेड बाय सौ क्या होगा वन। अगर वन आया तो आपको पता चल जाएगा यार इस कंपनी में फिक्स कॉस्ट है ही नहीं। तो ये देखो मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट ऐसा नहीं कि पूरी सारी चीजें करेगा, वो तो फैसला लेगा। मैंने पूछा बता भाई क्या आया operating leverage, आ, मेरे अकाउंटेंट ने बोला सर operating leverage आपका वन आ रहा है। मैंने ठीक है चल फिक्स कॉस्ट इस बार तो नहीं है।
नहीं, हमें तो वो ये डेटा देगा। हम अगर इसको देखें तो हम इतने सारी चीजों को पेज, इतनी मोटी बैलेंस शीट को पूरा नहीं पढ़ सकते। अब हमें शॉर्ट में समरी देख के शॉर्ट में अपना डिसीजन सुनाना है। तो मैंने बस उससे ये नहीं पूछा सेल कितनी थी, वेरिएबल कितनी थी, फिक्स कॉस्ट कितनी थी, अब करोड़ों भी हो सकती है, लाखों भी हो सकती है। मैंने पूछा operating leverage क्या है, उसने बोला सर operating leverage तो आपका वन आ रहा है। तो मेरे को दिमाग में आ गया भैया फिक्स कॉस्ट तो, तो चिंता वाली बात नहीं है, बिजनेस चलेगा अभी हमारे ऊपर ज़्यादा फिर ऐसा खर्चा नहीं है कि बिजनेस नहीं भी सेल आता है तब भी देना पड़ेगा। फिक्स कॉस्ट का तो मतलब यही है कि सेल हो चाहे ना हो देना ही है आपको। अगर ये आता है हमारा वन से अबव, जैसे वन पॉइंट वन आ गया, वन पॉइंट टू आ गया, तो जितना आगे वाला हिस्सा है वही सिर्फ फिक्स कॉस्ट है। तो अब जैसे किसी कंपनी का वन पॉइंट वन आया और किसी कंपनी का टू आया, तो रिस्की कंपनी कौन सा है? तो हेयर इसके अंदर ज्यादा फिक्स कॉस्ट का आपका कंट्रीब्यूशन होगा, मतलब ज्यादा फिक्स कॉस्ट का अमाउंट होगा यहाँ पे, तो ये ज्यादा रिस्की है। ये कंपनी क्या है हमारा, बहुत रिस्की माना जाएगा आपको यहाँ पे कंपेयर टू दिस। ठीक है, इसमें से बाद हमने क्या बोला था माइनस करेंगे, इंटरेस्ट, प्रेफरेंशियल डिविडेंड शायद आपकी किताब में एक ही क्वेश्चन में होगा, नहीं तो वो भी नहीं होगा, तो मैं सिर्फ इंटरेस्ट लिख लेता हूं। जैसे ही आप इंटरेस्ट को माइनस कर देंगे तो क्या रिजल्ट आएगा आपके पास? इंटरेस्ट को जैसे माइनस कर देंगे आएगा आपके पास E B T, E B T, E B T आएगा। अब सर मैंने पीछे आपको बताया था कि फाइनेंस कॉस्ट का मतलब क्या होता है, प्रेफरेंशियल डिविडेंड, और financial leverage भी इसी से बना है। किससे बना है हमारा? जैसे ऑपरेटिंग कॉस्ट इससे बना था, तो financial leverage के बीच में अगर देखा जाए तो कौन है, तो इंटरेस्ट है। तो ये इन दोनों के बीच का रिलेशन बताएगा कि कितना पार्ट इंटरेस्ट का है। तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, सोचो, दिमाग लगाओ। जैसे आपने operating leverage का फॉर्मूला लगाया, मैंने बोला भैया operating leverage का कनेक्शन जो है वो इससे और इससे है, तो आपने फट से फॉर्मूला मैंने बना के दिखाया आपको। ऐसे ही मैंने बोला कि भैया financial leverage, financial leverage का कनेक्शन किसके बीच में है, इन दोनों के बीच में। तो इसका सोचो, दिमाग लगाओ फटाफट, क्या फॉर्मूला बन सकता है इसका। तो इसका फॉर्मूला क्या बन सकता है कमेंट में फटाफट बता दीजिए, बाकी बच्चे भी, तो मैं लिख दूं फटाफट से। इसका फॉर्मूला बन सकता है E B I T, E B I T भाई जल्दी जल्दी बताओ आप सारे बच्चे क्या कर रहे हो यहाँ पे, बता दो फटाफट। EBIT divided by, क्योंकि देखो आप इसको अगर नहीं साथ के साथ लेके चलोगे तो ये सब्जेक्ट इतना, और मैं इतनी गारंटी दे रहा हूँ जो बच्चा मेरे साथ के साथ चलेगा आपका पेपर कॉर्पोरेट अकाउंट के जैसा नहीं कि पूरा नहीं होगा, आपका दो घंटे में पेपर पूरा हो जाएगा, इतना शॉर्ट पेपर आता है। लेकिन इसके अंदर समस्या ये है, नहीं आता तो नहीं आता, और आता है तो आता है। अब अकाउंट्स में तो तुक्का भी लगा देते हैं, जनरल एंट्री कुछ कुछ डाल दो यार, कुछ तो मिलेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे ना तो जनरल है ना तो कुछ, सीधा फैसला बताना है आपको वहाँ पे कि क्या हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो उस हिसाब से है। तो चलिए फटाफट देखते हैं, सभी बच्चों ने लगभग लगभग बता भी दिया डिवाइड करके, तो ये इसका फॉर्मूला बन गया। और कंबाइंड leverage मैंने क्या बताया था, इन दोनों को इंटू करते हैं, इन दोनों को इंटू करते हैं। दूसरा एक और मैं फैक्टर बता रहा हूं, कंबाइंड का मतलब भैया जिसमें फिक्स और इंटरेस्ट दोनों हो, तो आप देखो फिक्स और इंटरेस्ट दोनों है तो इसका रिलेशन कहां से कहां बनेगा, तो आप फॉर्मूला भी बना सकते हो। क्या फॉर्मूला बना, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय EBT। और मजे की बात देखो, जो आपने पहले फॉर्मूला मैंने इनटू वाला बताया था, अगर उसको सॉल्व करता हूं तो रिजल्ट यही आएगा। आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो क्या होगा हमारा, ईबीआईटी से ईबीआईटी कट जाएगा और ईबीआईटी बच जाएगा कंट्रीब्यूशन। यानी जो मैं कहने की कोशिश कर रहा हूं, तो ये अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे ना तब भी रिजल्ट यही निकल के आएगा आपको। तो आपका ये क्या आ गया, कंबाइन leverage, combined leverage. ये सिंपल वाले केस, इसके ऐसा नहीं कि एक ही फॉर्मूला, एक फॉर्मूला और है चेंज इन आपका ईबीआईटी अपॉन में चेंज इन सेल्स, मतलब दो दो तीन तीन सबके हैं। तो जैसे जैसे हम आगे आगे बढ़ेंगे तब मैं बताऊंगा। अभी आपको यहाँ पे मेरे हिसाब से, मेरे समझ से आपको फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है। अगर ये चीजें आपको पता चल जाए और आपको याद रहे कि भैया सेल्स में से minus contribution minus fix cost, EBIT आता है इंटरेस्ट, तो आपको फटाफट से याद हो जाएगा। लेकिन क्वेश्चन में एग्जामिनर ने पूछ लिया भैया अब तुम ईपीएस भी निकालो, तो ईपीएस निकालने के लिए तो अब हमें यहाँ पे माइनस करना पड़ेगा पहले टैक्स। टैक्स माइनस जैसे करेंगे तो आ जाएगा हमारा ईएटी, और ईपीएस पूछ लिया तो ईपीएस होता है हमारा EPS is equal to EAT, इसको डिवाइड करो नंबर ऑफ शेयर। तो इसी फॉर्मेट के अंदर हम ये भी निकाल के दिखा सकते हैं, इसी फॉर्मेट में हम इसको ये भी निकाल के दिखा सकते हैं। Sir contribution divide by EBIT, ठीक है ठीक है। तो इसी को हम इसी फॉर्मेट में आगे लेके चल सकते हैं। और ऊपर लिख दोगे आप, ये बेसिकली है क्या, ये इनकम स्टेटमेंट है।
Income statement बोल सकते हो कि हमने यहाँ पे कुछ इनकम का कैलकुलेशन किया जो कि एक स्टेटमेंट है, ठीक है। अभी इसमें बड़ी सारी चीजें देखो फर्स्ट क्लास है तो मैं वही चीज बताऊंगा जो कि आपको समझ में आ जाए। अब बताओ अगर मेरा ये वन आया, अब ध्यान लगाना, अगर मेरा ये वन आया तो वो एक किसका रिलेशन है, ये इन दोनों का रिलेशन है। वन आएगा तभी जब इंटरेस्ट क्या होगा, जीरो। इंटरेस्ट क्या होगा? अगर मैं बोलता हूँ यार मेरा financial leverage ना मेरा वन आ रहा है, तो आप समझ जाओगे बड़ी अच्छी बात है, तेरे पर कर्जा ही नहीं है। क्या समझ में आया, तेरे पास कर्जा ही नहीं। एक कंपनी ने बोला कि इस बार हमारा financial leverage वन है, तो जो मैनेजमेंट वाले सारे बैठे होंगे इन्वेस्टर वगैरह, वो समझ जाएंगे फट से यार कंपनी के ऊपर कर्जा ही नहीं है तभी तो ब्याज नहीं है, और कंपनी के ऊपर कर्जा नहीं ब्याज नहीं तो इन्वेस्टमेंट के लिए बेस्ट कंपनी, गुड कंपनी मानी जा सकती है, पैसे लगा दो इसमें। और अगर आपका आता है मान लो 1.1, तो भैया जैसे जैसे बढ़ता जाएगा उतना ब्याज बढ़ता जाएगा, और अगर टू आ जाए तो और ज्यादा ब्याज बढ़ गया, मतलब कुछ भी आ सकता है नंबर, वो तो मैंने ऐसे ले लिया आपका। और सेम अगर मैं यहां वन की बात करूं तो इसका मतलब ना तो कंपनी में फिक्स कॉस्ट है, क्योंकि किसका रिलेशन है इसका और इसका, अगर ये सौ है और ये सौ है तो एक ही आएगा ना, तो ना तो कंपनी के अंदर फिक्स कॉस्ट है और ना ही कंपनी में इंटरेस्ट है। और अगर 1.1 आ गया तो भैया कंपनी में दोनों चीजें हैं, लेकिन कितना प्रोपोर्शनेट किसका है ये जानना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है इसमें। तो ये एक सारा का सारा हमारा क्या हो जाता है, एक फॉर्मूला जो कि आपको बनाना भी आ गया और समझ में आना चाहिए कि कैसे बनाना है। क्वेश्चंस ऐसे होगा सिंपल, हमें मल्टीप्लाई वगैरह करके और फिर हमें एक आंसर निकाल के दिखाना होगा। तो यहां तक आप में से किसी स्टूडेंट को कोई डाउट है कि भैया leverages कितने प्रकार के हैं? तीन हैं। अब operating leverage क्या बताता है? फिक्स कॉस्ट और कंट्रीब्यूशन का रिलेशन बताता है कि कितना पार्ट फिक्स कॉस्ट का है, कम और combined leverage इंटरेस्ट और फिक्स कॉस्ट दोनों को लेकर चलता है, और financial leverage सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट को बताता है कि कितना प्रोपोर्शनेट कंपनी के अंदर इंटरेस्ट का है, कितने पर, पर अगर आपको ये leverages दे रखा है तो आप इंटरेस्ट भी कैलकुलेट कर सकते हो। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे वो सारी चीजें हम सीखते जाएंगे। कई बार क्वेश्चन में पूछा जाता है कि मान लेते हैं हमारी सेल्स डबल हो जाए तो बताओ हमारा ईपीएस क्या होगा, ये डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा। तो उसको भी शॉर्टकट तरीका भी है और लॉन्ग कट तरीका भी है, दोनों से ही सीखेंगे, लॉन्ग रूट से भी सीखेंगे। यहां तक आप सभी को क्लियर है? तो यानी सर ऑपरेटिंग कितने leverage हो गए हमारे? तीन, operating leverage, financial leverage, combined leverage. Operating leverage का फॉर्मूला क्या है? Contribution divided by EBIT. Financial leverage का फॉर्मूला क्या है? ईबीआईटी अपॉन में ईबीटी। ईबीटी और ईबीआईटी क्या बोल रहा हूं ये आपको ये फॉर्मेट से पता चल जाएगा। combined leverage दोनों को मल्टीप्लाई कर दो या कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीटी, और ईपीएस का फॉर्मूला आपके सामने है। तो आइए यहां तक हर एक स्टूडेंट को क्लियर है? Yes sir, clear clear clear. तो एक सवाल छोटा सा आपके बुक का है और इस सवाल को करेंगे, और तीन फर्म है, एक फर्म का मैं करूंगा, एक फर्म का, दो फर्म का होमवर्क मैं दे दूंगा मैं।
दो फॉर्म का, वैसे तो चलो तीनों ही कर देते हैं, मैं टेबल तीनों बना दूंगा, बाकी दो के होमवर्क में दूंगा ताकि मैं अगली क्लास में कुछ करो तो आपको पता लगे कि कितना आ रहा है। मैं ए का कर देता हूं, ठीक है ना। ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे आपके, जरूरी नहीं एक कंपनी हो, तीन चार कंपनी होगा तो तीन चार कंपनी है तो कोई दिक्कत नहीं, हम यहाँ पे तीन कॉलम बना लेंगे, एक कॉलम, दो कॉलम। Income statement बनाना, अगर इनकम स्टेटमेंट आपको बनाना आ गया जो हमने बनाया था तो समझो आपको leverage निकालने में कोई परेशानी नहीं है, बस डिवाइड ही तो करना है आपको। लेकिन अगर इनकम स्टेटमेंट नहीं बना तो नहीं कर पाओगे आप। आ, फर्म कौन सा है ए, फर्म कौन सा है बी और फर्म कौन सा है सी। यहाँ आउटपुट, आउटपुट का मतलब होता है कितना यूनिट बनाया यानी सेल्स, और वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट दे रखा है तो हमने साठ हजार यूनिट, पंद्रह हजार यूनिट और एक लाख यूनिट बनाया। सेलिंग प्राइस पर यूनिट दे रखा है साठ पैसे, पांच रुपए और दस पैसे। तो अगर पहले केस के अंदर हम सेल्स निकालें तो सेल्स में पहले केस के अंदर निकालूं तो भैया साठ हजार यूनिट है और कितने रुपए का एक है जीरो पॉइंट सिक्स, तो कितने हो जाते हैं ये छत्तीस हजार। और सेम दूसरे केस में लेके चलोगे तो साठ हजार इंटू में पंद्रह हजार इंटू में पांच कितने हो जाएंगे सेवेंटी फाइव। यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ पंद्रह हजार इंटू में फाइव। क्या समझ में आया ये कैसे पंद्रह हजार, इसका यूनिट यहाँ अलग है। और तीसरे का क्या होगा एक लाख इंटू में दस पैसे यानी दस हजार। सभी स्टूडेंट को सेल समझ में आ गया कैसे है। अब इसमें से क्या माइनस करोगे वेरिएबल कॉस्ट। तो पहले का वेरिएबल कॉस्ट होगा साठ हजार यूनिट और एक यूनिट वेरिएबल कॉस्ट का दे रखा है बीस पैसा, तो इंटू में जीरो पॉइंट टू यानी कितना हो गया बारह हजार। दूसरे का कैसे निकालोगे आप, डेढ़ रुपए है तो पंद्रह इंटू में डेढ़, पंद्रह इंटू में डेढ़ कितने आ जाएंगे
बाईस हजार पाँच
बाईस हजार पांच सौ। तीसरे की बात करें तो क्या आ जाएगा एक लाख डिवाइडेड बाय दो तो दो हजार आ जाएगा। अगर इनको आपस में माइनस कर दिया जाए तो ये क्या निकल के आएगा,
ये दो लाख होगा।
नहीं दो हजार, दो पैसे हैं। तो छत्तीस में से बारह गए तो चौबीस, सेवेंटी फाइव में से बाईस पांच सौ गए तो बावन पांच सौ और यहां आठ हजार। अब क्या माइनस करें यहां से फिक्स कॉस्ट। हालांकि क्वेश्चन में क्या पूछा मैंने पढ़ा नहीं question, calculate the degree of, इसको ना operating leverage मैंने बोला, एक्चुअल में नाम है degree of operating leverage, degree of आपका financial leverage, degree of combined leverage. तो डिग्री ऑफ operating leverage को बोलते हैं डीओएल शॉर्ट फॉर्म में, देखो यहाँ पे लिखा भी है। और डिग्री ऑफ financial leverage को बोलते हैं डीएफएल, और कंबाइन को क्या बोलेंगे डीसीएल, ये कुछ शॉर्ट फॉर्म है। तो ये तीनों ही पूछे गए हैं इसमें। फिक्स कॉस्ट दे रखा है आपको, फिक्स कॉस्ट दे रखा है सात हजार, चौदह हज़ार पंद्रह सौ। इसके बाद क्या निकल जाएगा हमारा? ई बी आई टी, तो चौबीस हज़ार माइनस सात, ये आ गया सत्रह हज़ार, बावन पाँच सौ माइनस में चौदह हज़ार, ये आ गया अड़तीस पाँच सौ, छः हज़ार। अब इसमें से क्या माइनस कर दो? इंटरेस्ट। अब या तो क्वेश्चन में इंटरेस्ट देगा या क्वेश्चन में लोन वगैरह दे देगा, तो देखते हैं क्या दे रहा है। इंटरेस्ट दे रहा है सीधा सीधा, तो चार आठ बोलता है भैया यहाँ तो चार हज़ार है और यहाँ आठ हज़ार है और यहाँ कुछ है ही नहीं, तो इसका तो मुझे पता ही चल गया financial leverage क्या होगा। इसका क्या होगा? वन होगा। ई बी टी चौदह, तेरह हज़ार, तेरह हज़ार, आठ हज़ार, तेईस पाँच सौ, सारी चीज़ें निकाल दी। अब हमें ना अलग से फॉर्मूला निकाल के अलग से करने की ज़रूरत नहीं है, हम यहीं पे कर सकते हैं। यहीं पे लिखो सीधा D O L. D O L का फॉर्मूला क्या है हमारा? कंट्रीब्यूशन ई ई बी। अब आप यहीं पे निकाल सकते हो, कैसे निकालोगे? यहाँ पे चौबीस हज़ार और डिवाइडेड बाय, क्योंकि इन दोनों का रिलेशन है ये, तो चौबीस डिवाइडेड बाय सत्रह हज़ार, ये आ गया वन पॉइंट फोर वन। मैं एक का निकालूंगा, बाकी आप निकालोगे। इसके बाद डी एफ एल भी निकाल लोगे, क्या होगा? E B I T divided by E B T. तो अगर डी एफ एल की बात करें तो इन दोनों का रिलेशन है, that is सत्रह हज़ार डिवाइडेड बाय तेरह हज़ार, यानी वन पॉइंट थ्री जीरो। अब डी सी एल भी निकाल सकते हो, तो डी सी एल इसको इंटू कर दो, सिंपल आ जाएगा one point three zero, one point three into में वन पॉइंट फोर, ये आ गया वन पॉइंट एट टू। अब आपको तीन कंपनी देगा ये, और तीनों कंपनी में से जजमेंट भी पूछ लेगा, बताओ किसका operating leverage बढ़िया है, तो जिसका सबसे कम वो बढ़िया, किसका फाइनेंशियल, तो जिसके कम leverage होंगे तीनों में से, मान लो ये आ गया आपका वन पॉइंट फाइव आ गया, तो मैं बोलूँगा भैया ये ज़्यादा रिस्की है, ये कम रिस्की है। समझ में आया? तो दो के आपको ये मैं दूंगा आपको होमवर्क के अंदर, हो जाएगा आपसे, ये हो जाएगा। कैसे निकालेंगे, बस डिवाइड करना है और एक बार आपको क्वेश्चंस को पढ़ना है और उसके बाद आपको इसको आगे करना है। तो अभी हमने ये देखा है, आगे चल के हम क्या देखेंगे, और भी क्वेश्चंस है जिसमें आपके परसेंटेज, जैसे बोलता है how much sales would we need to be percentage basis, मतलब अगर आप चाहते हो कि earning before interest on same हो जाए, तो बहुत सारी चीज़ें बोलेगा उसके अकॉर्डिंग, क्योंकि मैं एक साथ सारे के सारे फॉर्मूले बता दूंगा ना, तो जो अभी लग रहा है ना आपको आसान, फिर लगेगा यार ये तो बहुत मुश्किल है।
तो अगली क्लास में हम फिर से इन तीनों के दूसरे वाले फॉर्मूले और उससे रिलेटेड क्वेश्चन, फिर उससे अगले क्लास में तीसरे वाले फॉर्मूले और फिर क्वेश्चन। मेरी तरफ से फिर कॉन्सेप्ट खत्म, फिर हम सारे के सारे क्या करेंगे क्वेश्चन। और इस बार मजे की बात है कि जितने टेन ईयर के क्वेश्चन है वो मैंने पहले ही सारा रिकॉर्ड कर लिया है, जो कि आपको टेन ईयर को करते समय पे कोई दिक्कत नहीं होगी। और इंटरनल के लिए पूरा का पूरा चैप्टर हमने लास्ट ईयर रिकॉर्ड किया था, तो वो आपके लिए अवेलेबल है। हालांकि आप देखोगे प्रीवियस रिकॉर्डिंग में भी ये मिलेगा, लेकिन मैं जब लाइव क्लास बोल रहा हूँ तो हर क्लास में मैं नया ही सही करवाऊंगा। हो सकता है पिछली बार मेरा फॉर्मूला बताने का तरीका अलग हो, हो सकता है पिछली बार फॉर्मेट बताने का तरीका हो, तो मैं जितनी बार भी उस चैप्टर को दोबारा कराता हूं तो कुछ ना कुछ अलग ही हो जाता है और वो ज़्यादा से ज़्यादा बेटर और सिंप्लिसिटी बन जाता है अगली बार में। तो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि जैसे मैंने यूट्यूब पे वीडियो डाला तो प्रीवियस लेक्चर देखते हैं तो बोला सर आपने वहाँ पे तो इस फॉर्मेट को ऐसे बताया था, अभी ऐसे बता रहे हो। तो भाई मैं जितनी बार बताऊंगा उसमें कुछ ना कुछ वेरिएशन जरूर होगा, जिसमें कंफ्यूज नहीं होना। वो जो कराया वो भी मैंने कराया वो भी ठीक है, और जो ये मैं करा रहा हूँ ये भी ठीक है। जो बच्चे इंटरनल में यूज़ करेंगे तो ओके है दोनों, और कोई दिक्कत नहीं आएगी। हाँ एक दो क्लास में मैं कुछ चीज़ें बता देता हूँ, वहाँ पे एक्स्ट्रा बता देता हूँ, कई बार कुछ चीज़ें कम बताना रह जाता है, तो वो चीज़ें फ़र्क हो जाता है। बाकी चैप्टर मैं पूरा का पूरा लाइव में ही कराऊंगा। तो चलिए अब नोटिंग आप करेंगे।